बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं MARIA ALI और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उड़ता तीर उचकने की आदत कुकड़ी गैंग को ले डूबी। कुकड़ी गैंग चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर में कमसिन बच्ची के साथ राब्ते में है। बच्ची को बाहर से क्या पैगामात पहुंचाए जा रहे हैं, ये लोग लाइव सेशन में बैठकर बड़े ही धड़ल्ले से बच्ची के साथ होने वाले राब्ते की तफसीलात दुनिया के सामने रख रहे हैं। इंपॉर्टेंट वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको इल्म हो सके कि किस तरह से इनके मुंह से बहुत सारी ऐसी बातें निकल चुकी हैं जिससे इल्म हो चुका है कि ये किस तरह से जहाँ पर बच्ची को रखा हुआ है वहाँ पर लोगों के साथ राब्ते में है और बाहर से पैगामात पहुँचाए जा रहे हैं, अंदर से पैगामात लिए जा रहे हैं। कल जी एक तीर जो है हवा में चलाया गया, एक ऐसा तीर जो ठीक बल्कि कहें कि ऐन निशाने पर बैठा। होता यह है कि किसी ने कल एक शोशा छोड़ा कि बच्ची ने कहीं ये बात कह दी है कि मैं अपने वालिदैन से मिलना चाहती हूँ। अब हम तो ये बात जानते थे कि ऐसी कोई भी बात नहीं हुई क्योंकि बच्ची के साथ किसी की मुलाकात नहीं हुई, कोई अंदर से बाहर नहीं गया, बाहर से अंदर नहीं गया, तो ये तो सिर्फ सोशा शोशा हो सकता है, इसमें कोई सच्चाई नहीं हो सकती। लेकिन अजीब सी बात है कि ये लाइव सेशन में आते हैं और इनको जो एक छोटी सी चुटकी काटी जाती है उस पर कुकड़ी गैंग ने सब कुछ उगल दिया, सारी तफसीलात दुनिया के सामने रख दी और पता चल चुका है कि किस तरह से ये मासूम बच्ची के साथ राब्ते में है। कमसिन बच्ची को जी चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर में रखने का बुनियादी मकसद पूरा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। कुकड़ी गैंग जो है अलल ऐलान बच्ची के साथ राब्तों की तस्दीक कर चुका है। इनका लाइव सेशन हुआ कल और मैंने आपको बताया कि एक शोशा छोड़ा गया, पता नहीं किसने छोड़ा, अल्लाह ताला जी उन सब का भला करे कि तस्दीक किए बगैर कहानी छोड़ देते हैं, फिर लोगों को मौका मिल जाता है कि उसको सारा दिन पिटते रहते हैं। तो कल एक कहानी पिटती रही, जब मैं सो के उठी मुझे पता चला कि जी बच्ची ने जो है किसी से इजहार किया है कि मैं अपने वालिदैन से मिलना चाहती हूँ। मैं बड़ी परेशान हुई कि ये तो लॉजिकल बात समझ ही नहीं आती, मतलब इसमें कोई लॉजिक नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि किससे कह दिया, कब कह दिया, ऊपर से छुट्टी का दिन है, कौन किससे कैसे मुलाकात करवाएगा। अच्छा जी, अब इन्होंने ये बात अपने दिल पे ले ली क्योंकि इनको तो डर है कि अगर वालिदैन बच्ची से मिल लेंगे तो डेफिनेटली इनका पोल जो है दुनिया के सामने खुल के आ जाएगा। बच्ची जो है वो एक न्यूट्रल जगह पर है और बच्ची डेफिनेटली जब आप सोचते हैं अपने वालिदैन के बारे में सोचते हैं, रिश्तों के बारे में सोचते हैं, तो वो उस तरफ उस तरफ माइल हो सकती है। इनको तो जी एकदम से आग लगना शुरू हो गई, परेशानी हो गई। तो लाइव सेशन में आकर जो है जाली मौला जट वो कहानी सुनाता है कि मुझे जब ये कहानी पता चली, हाँ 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 इन लोगों ने झूठ बोल दिया, तो कहानी मुझे पता चली, तो मैंने एक बंदे की ड्यूटी लगाई, उसने मुझे कहा कि जी मैं तो छुट्टी पर हूँ तो मैं शाम तक आपको कहानी सुनाऊँगा। तो उस फलां बंदे ने शाम को स्टोरी बताई कि जी वहाँ पर भी कुछ लोग हैं जो मासूम बच्ची यानी कि परी कहते हैं ये लोग, उस परी का ख्याल रख रहे हैं और एक औरत जो है वो बहुत ज़्यादा ख्याल रख रही है, फ़लाँ फ़लाँ बंदा जो है उस बच्ची के बहुत क्लोज़ हो गया है, उसको समझाने की कोशिश करता है। भाई मुझे तो ये बात समझ नहीं आ रही कि लाइफ जो चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर है वहाँ पर किसी को क्या समझाने की ज़रूरत है, क्यों समझाया जा रहा है, बच्ची से क्यों कम्युनिकेशन की जा रही है, अंदर की स्टोरीज बाहर क्यों सुनाई जा रही हैं और बाहर की बातें अंदर भी पहुँचाई जा रही होंगी। तो वो शख्स जो जाली मौला जट्टा कहता है कि जी मेरे बंदे ने बताया कि फ़लाँ जो है उन्हीं के अंदर रहने वाले लोग हैं, वो बच्ची के साथ क्लोज़ हो गए हैं, उसका ख्याल रखते हैं।
तो उन्होंने कहीं कह दिया कि आपको अपने वालिदैन से मिल लेना चाहिए। तो फिर बच्ची ने कहा कि जी ठीक है मैं सोचूंगी। तो सोचने वाली बात पर इन लोगों ने बाहर कितना तमाशा बना दिया। अब ये देखें जी, ये तो वन वे कम्युनिकेशन अगर की जा रही है तो डेफिनेटली टू वे कम्युनिकेशन भी हो रही होगी कि अगर अंदर से सारी स्टोरी कोई मौला यानी कि जाली मौला जट को बता रहा है, कुकड़ी गैंग को बता रहा है, तो डेफिनेटली ये सारी बातें भी अंदर पहुंचा रहे होंगे। तो ये तो बड़ी अजीब सी बात है कि फ़लाँ बंदा कौन है जो राब्ते करवाने की कोशिश कर रहा है और वहाँ पर कहाँ से क्यों मैसेजेस पहुँचाए जा रहे हैं, अंदर की सारी कहानी बाहर क्यों बताई जा रही है, वो कौन सा ऐसा बंदा है जो अंदर से मुखबरी करके कुकड़ी गैंग को सारी कहानी सुना रहा है कि ये क्या है। अब ये सिक्योरिटी पे सवालात उठाए जा रहे हैं कि बच्ची को एक जगह पर रखा हुआ है, वहाँ पर सिक्योरिटी के क्या हालात हैं, वहाँ पर क्या मामला चल रहे हैं। बात करने के लिए मैंने राब्ता किया इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर ज़ुहैब जाजा से, उनसे बात करते हैं, जानते हैं कि क्या ये सिक्योरिटी में कमी नज़र नहीं आ रही, क्या ये मामला सही नज़र नहीं आ रहे। अच्छा जी ज़ुहैब, अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ कि आप अच्छे होंगे। ज़ुहैब, इतनी सख्त सिक्योरिटी होने के बावजूद जो है अब अंदर की खबरें बाहर निकल के आ रही हैं और बाहर की जो खबरें कम से बच्ची तक पहुंचाई जा रही हैं, इस पर आप क्या कहेंगे बताइएगा।
वालेकुम अस्सलाम मारिया, उम्मीद है आप भी खैरियत से होंगी। मारिया, मामला इंतहाई संगीन नौइयत जो है वो इख्तियार करता जा रहा है और वो इस तरह से कि जिस तरह की ख़बरें जो है वो आ रही हैं कि जहाँ पे मुग़विया को रखा गया है और वहाँ पे उसके इतराफ़ में जो स्टाफ है उसकी जानिब से जिस तरह से अंदर की ख़बरें जो है वो दूसरी पार्टी को बताई जा रही हैं, तो इस तरह से ये मामला जो है वो सिक्योरिटी रिस्क बनता जा रहा है मारिया। और अब जो अंदर का स्टाफ है, मेरा ख्याल है जो इदारे हैं, जो कंसर्न लोग हैं, उन्हें चाहिए कि जो अमला है अब उसे भी तब्दील जो है वो कर दे। चूँकि अमला अमला जो है वो पहले रोज़ से मुग़विया के साथ मौजूद है और अब जो मालूमात मिल रही हैं वो ये हैं कि अंदर का जो अमला है वो जो मुखालिफ पार्टी है उन्हें भी जो है वो इस हवाले से कोई ना कोई ख़बर जो है वो पहुंचा सकता है। तो जिस तरह से ख़बरें, एक तो ये कहा जा रहा था कि भाई जहाँ पे रखा गया है वहाँ पे चूड़ियाँ पर नहीं मार सकती और सिक्योरिटी के इंतहाई जो है वो अच्छे इंतजामात किए गए हैं। तो ये सारी बातें जब इस तरह की बातें बाहर निकली कि जी यहाँ से बातें जो है वो बाहर जा रही हैं और बड़े वसूख के साथ जब ये कहा जा रहा है कि मिलने की ख्वाहिश जो है वो जाहिर की जा रही है मुग़विया की जानिब से, तो ये मैं समझता हूँ कि सिक्योरिटी रिस्क बन गया है। जिस तरह मैंने आपसे चंद रोज़ पहले भी मुझे ये खबर मिली थी कि मुग़विया को अस्पताल जो है वो अचानक से लाया गया है और बड़े वसूख ज़राए ने मुझे ये बात बताई थी, लेकिन मैंने बजाय उस बात को बग़ैर तस्दीक किए ये बात आगे पहुंचाता, लेकिन मैंने उसकी तस्दीक करना जो है वो पहले ज़रूरी समझा। और जब मैंने अस्पतालों से इस बात की तस्दीक की कि आया कोई इस नाम की कोई लड़की अस्पताल आई है, तो मुझे एक चंद घंटों की जो मैंने मालूमात की तो उसमें मुझे कोई भी ऐसी बात सामने नहीं मिली। तो यकीनन अगर मैं अपने जो वसूख ज़राए थे अगर उसी की बात मानता मारिया तो ये ख़बर मैं भी गलत जो है वो पहुंचा देता। लेकिन मैंने ज़रूरी समझा कि मैं जो अस्पताल है, जो कंसर्न लोग हैं, जो अमला है, जो मेरे ज़राए हैं इंतहाई हसास और करीबी और सरकारी, मैंने उन तमाम को उनसे राब्ता करने की जो है वो कोशिश की। जब मेरा राब्ता हुआ तो मुझे पता चला कि जी इस तरह की कोई ख़बर नहीं है, बल्कि ये भी एक र्यूमर जो है वो उड़ाया गया था, फैलाया गया था मुखालफीन की जानिब से कह लें या वो जो इस मामले को ख़राब करना चाहते हैं, इस केस को ख़राब करना चाहते हैं कि मुगविया को जो है खाने में कोई ऐसी चीज़ दे दी गई है तो इस वजह से उस अस्पताल लेकर जो है वो आया गया है। जब मैंने उसकी तस्दीक की मारिया तो चंद घंटों की की मालूमात और मेरी भाग दौड़ के बाद मुझे पता चला कि भाई इस तरह की कोई ख़बर नहीं है। तो इसी तरह की अब दूसरी बात यानी कि दूसरी खबर भी सामने आई है कि ख्वाहिश का इजहार किया। मैं ये समझता हूँ मारिया कि ये सिक्योरिटी रिस्क बन गया है जहाँ पर रखा गया है, चूँकि वहाँ का अमला जो है वो किस नौयत का अमला है, उनकी क्या ख़ुद की छानबीन की गई है, वो कौन है, क्या है, कहाँ रहते हैं, उनकी सीडीआर चेक करने की ज़रूरत है कि आया वो मुखालफीन के साथ जो है वो उनका कोई राब्ता तो नहीं है, उनका कोई ताल्लुक तो नहीं है, क्या उन्हें उन तक उनका एक्सेस तो नहीं पहुंच गया है। तो ये बड़ा इंतहाई एक अहम मामला जो है वो हो चुका है। मैं समझता हूँ कि जहाँ पर रखा गया है वो जगह अब अब वो जगह जो है वो शायद महफूज नहीं है, चूँकि जिस तरह की खबरें बाहर आ रही हैं तो यकीनन जो मुखालफीन हैं उनको भी सारी मालूमात से वो भी आगाह होंगे और यकीनन वो भी अपनी जो बातें हैं, जो अपनी पैगाम पहुँचाने की जो पैगाम पहुँचाने के जो तरीके हैं वो भी ऐसे लोगों के ज़रिए जो है वो अपने पैगाम जो है वो पहुँचाते होंगे। जब मैंने ये सुना कि भाई एक साहब ये कहने लगे कि अंदर से खातून जो अमला है उसने जो है वो उन्हें इस बात की तस्दीक की कि लड़की जो है वो मिलने की ख्वाहिश का इजहार कर रही है, तो ये बहुत ही सोचने की बातें मारी है कि ये सिक्योरिटी रिस्क बन गई ये सारा मामला। अच्छा, एक तरफ आपने सर्विलेंस कैमरे लगाए हुए हैं, इतने कैमरे के इतने कैमरे एक मकाम पे इतने कैमरे भी नहीं बनते जिससे ज़्यादा आपने सिक्योरिटी को जो है वो सख्त रखा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद इस तरह की खबर जो है वो सामने आना और फिर बाद में खैर उसकी तस्दीक भी ना होना, तो ये एक बड़ी अहम जो है वो मारिया मैं समझता हूँ कि ये बात है। और उस पर जो अमला है वो तब्दील होने की ज़रूरत है और जो सारा अमला है उसकी छानबीन भी होने की ज़रूरत है कि आया इस तरह की बातें या इस तरह की र्यूमर्स कैसे अंदर से जो है वो बाहर आते हैं।
शुक्रिया ज़ुहैब, आपने हमें तफसीलन सारी बातें बताई हैं। अब हम असली इदारों से रिक्वेस्ट करते हैं इस प्रोग्राम के तवस्सुत से, उनको कहते हैं कि जी इस चीज़ का नोटिस लिया जाए और बच्ची को जब एक न्यूट्रल जगह पे रखा हुआ है और वालिदैन की रसाई नहीं है तो फिर किसी की भी रसाई नहीं होनी चाहिए। जिस तरह से एक कुकड़ी गैंग और ज़हीर की फैमिली उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश कर रही है या अंदर का सारा अहवाल दुनिया के सामने अलल ऐलान बता रही है, ये तो बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, क्योंकि अगर ये अंदर से सारी बातें किसी बंदे के थ्रू दुनिया के सामने रख रहे हैं तो बाहर की भी बहुत सारी बातें अंदर पहुँचाई जा रही होंगी, जो कि सिक्योरिटी पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है।